हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vakrangee लिमिटेड के बारे में। देखिए, Vakrangee का जो शेयर है ना, पिछले एक महीने से काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रह रहा है और अभी भी अगर आप देखोगे ना तो शेयर में कोई उतना बड़ा मोमेंटम बन नहीं पाया है, चाहे कितनी भी पॉजिटिव खबरें आ रही हो। यहाँ पर वीडियो में उसके बारे में हम बातचीत भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vakrangee का शेयर सोलह रुपये साठ पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो सात परसेंट की गिरावट है यहाँ पर। अब देखिए, लगातार गिर रहा है ये और अभी थोड़ा सा अटेम्प्ट कर रहा है ऊपर उठने का। पिछले तीन चार ट्रेडिंग सेशन से टूट कर ये गया था सोलह रुपये पर, वहां से थोड़ा थोड़ा करके ये कोशिश कर रहा है, ठीक है, कोशिश कर रहा है। यहाँ पर अगर पिछले एक साल की बात करें तब रियलिटी ये है कि चालीस परसेंट गिरा है, लेकिन अगर इसके हाई प्राइस से मैं कंपेयर करूं जो कि पैंतालीस रुपए का था इसका हाई प्राइस, अगर वहां से कंपेयर करें तब तो सत्तर पचहत्तर परसेंट जितनी गिरावट है, तब ये गिरावट ज़्यादा है, डेफिनेटली ज़्यादा गिरावट है ये, और लगातार गिरा है ये। देखो, इससे पहले भी ये शेयर पंद्रह रुपये चालीस पैसे पर गया था, अटेम्प्ट करा तेज़ी दिखाने का, अट्ठारह रुपये पचहत्तर पैसे पर गया, वापस गिरकर सत्रह रुपये पर आ गया। और अब अभी लंबे समय से अप्रैल से लेकर अब तक अगर हम देखें तो ये प-, सत-, सोलह सत्रह के आसपास खेल रहा है, तेज़ी गिरावट नहीं है, कोशिश कर रहा है इस लेवल को मेंटेन करने के लिए। अभी खबर यहाँ पर यह भी उठ रही है कि भैया नई कंपनी फॉर्म हो रही है, डीमर्जर हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, और उस डीमर्जर में एक्स्ट्रा शेयर्स भी मिलेंगे, उसको लेकर भी चर्चा थी। हालांकि पिछले महीने की ये खबर है, ठीक है। The company had fixed June fifteen twenty twenty three as the record date to determine the eligibility. मतलब देखो भैया, जिन किसी को, मतलब किसको शेयर्स मिलेंगे जो नई कंपनी फॉर्म होगी, उन लोगों को मिलेंगे जिनके पास पंद्रह जून से पहले Vakrangee के शेयर्स थे, ठीक है, उनको मिलने वाले हैं ये शेयर्स। अब कितने मिलेंगे ये भी बात है यहाँ पर। तो देखो, investors having the delivery of Vakrangee equity share as the Thursday are eligible for allotment of equity shares of Vakrangee Limited e Governance and IT Solution, ये कंपनी का नाम है। और रेशियो क्या है, टेन टू वन का रेशियो है यहाँ पर। मतलब कि it means one equity shares with a face value of ten each of V L E Governance and IT Solution will be allotted for every ten equity shares of Vakrangee. Simple सी बात है कि Vakrangee के दस शेयर जिनके पास होंगे उनको एक शेयर मिलेगा, हर दस शेयर के मुकाबले एक शेयर मिलेगा। मतलब कि अगर आपके पास सौ शेयर्स होंगे तो आपको दस शेयर मिलेंगे, आपके पास हज़ार शेयर होंगे तो आपको सौ शेयर्स मिलेंगे।
तो ये वाला यहाँ पर रेशियो यहाँ पर बताया गया है। और देखो ऐसा नहीं है कि ये अभी देखो कितना टाइम लगा इसको यहाँ पर, क्योंकि अगर हम बात करने जाए तो 2021 में जो मीटिंग हुई थी, आप देखिए यहाँ पर board of directors of the company at their meeting held on twelfth November 2021 had approved the draft of proposed scheme of arrangement for demerger of e-governance and IT divisions। तो भैया ये जो Vakrangee में से ये जो Vakrangee limited e governance and IT solution company को अलग किया गया है, उसकी जो प्रपोजल है, उसका जो अप्रूवल है वो 2021 नवंबर में मिल चुका था। और फाइनली 2023, 15 जून 2023 ये फिक्स डेट रखी गई और जब लिस्ट होगा तो भैया मिलेगा, देखते हैं कब मिलता है, क्या होता है यहाँ पर। लेकिन एक और बड़ी खबर आई है, और देखो यार Vakrangee ना, कोई भी सेक्टर जब ट्रेंड में रहता है, कुछ भी आता है, Vakrangee बोलते हैं हम भी ये करेंगे, और ऐसा ही कुछ हो रहा है यहाँ पर। Vakrangee to establish electric vehicle charging station across India. और ये बड़ी बात है कि भैया Vakrangee जो है वो चार्जिंग स्टेशन को भी सेटअप करेंगे आने वाले दौर में। अगर वाकई में ये करेंगे, ठीक है, सक्सेसफुली करेंगे तो अच्छी बात है, क्योंकि देखो इनके पास रूरल एरिया में काफ़ी अच्छा नेटवर्क है। अगर हम बात करने जाए, the facilities will be setup companies next gen Vakrangee Kendra. देखो Vakrangee इनके केंद्र तो आपको देखने को मिल ही रहे हैं। अगर हम बात करें, there are almost 3504 next gen Vakrangee Kendra located in 19 state across India and most of centres are tier 5 and tier 6 cities. The company's goal is to reach point zero point three million outlets by financial year 24-25। ये यहाँ पर बात है। और यहाँ पर देखिए कि we believe that electric vehicle space is a huge growth opportunity. Vakrangee देख रहा है कि भैया इलेक्ट्रिक व्हीकल एक अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकता है इनके लिए आने वाले दौर में, तो कहीं ना कहीं जो ईवी चार्जिंग फैसिलिटीज़ है वो भी प्रोवाइड करवाएंगे। और ये कोई और नहीं कह रहा, ये Vakrangee के जो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है वो बोल रहे हैं। और वाकई में अगर ये चीज़ करेंगे और सक्सेसफुली करेंगे तो देखना होगा। देखिए this June Bangalore electricity supply जो बेस्कॉम है came up with a plan to establish 670 electric vehicle charging station across the Karnataka. देखो अभी हर कोई घुस रहा है, ठीक है, जो भैया बेस्कॉम जो भैया है वो खुद जिस जो ऑल ओवर कर्नाटक में 670 इलेक्ट्रिक चार्जिंग व्हीकल करने वाले हैं। The propose has 100 charging station across, मतलब बेंगलुरु में 100 होंगे यहाँ पर। तो ऐसे ही देखो हर कोई करने वाला ही है इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन सेटअप करने का प्लान। अभी हाल फिलहाल में भैया बीपीसीएल भी कर रहा था, ये भी कर रहे हैं, टाटा तो भैया बड़े पैमाने पर ऑलरेडी कर चुका है, आगे भी करेंगे। लेकिन ये बड़ी बात है कि अगर Vakrangee जैसा अगर ये करने वाला है, लेकिन देखना होगा कि भैया करते हैं कि नहीं, क्या होगा, क्योंकि कंपनी बहुत कुछ कर चुकी है, ठीक है। पिछले कुछ सालों में कंपनी की बहुत सारी अपडेट्स आई कि भैया हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं, लेकिन शेयर प्राइस वो मूव होता नज़र नहीं आया।
तो देखते हैं क्या होगा ओवरऑल यहाँ पर। अगर Vakrangee के बारे में देखा जाए तो वॉल्यूम्स इसके 18 लाख के आसपास देखने को मिल रहे हैं। इतना ही नहीं, अगर हम बात करने जाए कंपनी में according to money control user 33% लोग कह रहे हैं कि बेचो और भाग जाओ, 67% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, 67% लोग। इतना ही नहीं, अगर कंपनी में आप देखोगे तो भैया सबसे बड़ी चीज़ है कंपनी के रेवेन्यूज़, और यहाँ पे झटका लगा है, दबा के झटका लगा है। देखिए 1500 करोड़ का रेवेन्यू था, घट के 685 पे आया, घट के 314 करोड़ पे आ गया। लेकिन 2022 में चमत्कार हो गया, लगा कि सिचुएशन पलटेगी, 775 करोड़ का हो गया इनका रेवेन्यू ऑलमोस्ट। लेकिन बाद में 23 में क्या हुआ, रेवेन्यू 200 करोड़ से भी कम हो गया। और प्रॉफिट के फ्रंट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ तो हालत और ज़्यादा खराब, जहां कंपनी ने 109 करोड़ का मुनाफा किया था फाइनेंशियल ईयर 2022 में, वो घट के 1 करोड़ हो गया 2023 में। तो बहुत बड़े पैमाने पर झटका लगा और यही वजह है कि अभी भी शेयर रिकवर नहीं कर पा रहा है। तो अभी नेक्स्ट क्वार्टरली रिजल्ट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जून के, कि भैया कंपनी क्या करेगी। अब देखिए यहाँ पर रेवेन्यू जो 200 करोड़ के रेवेन्यू हुआ करते थे वो 50 करोड़ में सिमट गए लास्ट दो क्वार्टर में। जो प्रॉफिट की अगर हम बात करें, जो प्रॉफिट इनको 4.5 करोड़ 5 करोड़ हुआ करता था वो भैया लाखों में आ गया, करोड़ों से लाखों में आ गया इनका प्रॉफिट। तो ये नेगेटिव चीज़ हुई यहाँ पर। और देखो दिक्कत है, ठीक है, दिक्कत है अभी भी यहाँ पर Vakrangee में। Vakrangee में अगर आप देखोगे तो अभी भी इसका पी रेशियो 172 का है, यार ज़्यादा है ये, अभी भी ज़्यादा लग रहा है। सेक्टर पी 26 का है इनका। होल्डिंग के बारे में देखें, शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम देखें तो प्रमोटर के पास 42.60% की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड ने हाथ नहीं डाला, दूर ही से बैठकर तमाशा देख रहे हैं। लेकिन डोमेस्टिक और एफआईएस अच्छी खासी क्वांटिटी में है यहाँ पर, 6.32% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, 7.67% है एफआईएस के पास, अच्छी खासी क्वांटिटी कह सकते हो आप इसको। रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है 43.41, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 23.12% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। ओवरऑल Vakrangee मैं कहूँगा कि अभी अगर मैं इसका चार्ट देख रहा हूँ तो मुझे लग रहा है कि अभी मतलब लगातार डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी थी, लेकिन लंबे समय से 16 से 17 की रेंज में ही अटका है। अगर आप 5 साल का भी ग्राफ देख लो तो कोविड के टाइम पर जब हालत इतनी ज़्यादा बद से बदतर थी, तब भी जो इसका लो था वो 18 रुपये का था, वहाँ से इसने बाउंस बैक किया था, 65 रुपये तक गया था ये। मतलब अभी तो भैया उससे भी नीचे गिर चुका है, लेकिन कहीं ना कहीं सपोर्ट बनाने की कोशिश कर रहा है ये। और अगर इस लेवल, जब तक 15 रुपए का लेवल इंटैक्ट है, मुझे लगता है कि जब तक 15 रुपए के लेवल को ये संभाले बैठा है, अगर आपके पास है रखे रहो, ठीक है। बहुत बड़ी डाउनवर्ड्स मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, यहाँ से नहीं कर रहा हूँ, बहुत बड़ी डाउनवर्ड्स एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मुझे लगता है कि अगर यहाँ से थोड़ा सा और करेक्शन बनता है, मतलब थोड़ी सी क्वांटिटी अगर आप चाहो तो ऐड करना, बहुत बड़ी खरीदारी मत कर लेना, क्योंकि देखो लोग पता है क्या करते हैं, देखते हैं कि 16 रुपये का शेयर है, लोग ये सोचते हैं कि मैं बहुत बड़ी क्वांटिटी ऐड कर लूँ, यहाँ से मल्टी बैगर बन जाएगा। अगेन ऐसा मत करिएगा, उतना ही पैसा निवेश करना चाहिए ऐसी कंपनियों में जितना भैया आपको नुकसान हो भी जाए, डूब भी जाए, आपको परवाह ना हो, आपको दिक्कत ना हो। तो निवेश बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए। जो खबरें आ रही है, ठीक है, ये भैया इलेक्ट्रिक चार्जिंग व्हीकल्स की जो खबरें वगैरह निकल कर आ रही है, ये जो बोनस वगैरह की, सॉरी ये जो आ, कहते हैं ना कि डीमर्जर वगैरह की, अगेन ऐसी खबरें इससे भी पहले कई बार आ चुकी है, लेकिन फिर भी शेयर मूव नहीं किया है। हाँ, शॉर्ट टर्म के लिए टेम्पररी मूव करता ज़रूर था, लेकिन वापस वहीं आकर जहाँ से शुरू हुआ था ये। तो इतना ही कहूँगा, बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, हल्का फुल्का रिस्क लेने लायक चाहो तो कर सकते हो, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Vakrangee के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.